Hello friend, SP education में आपका हार्दिक स्वागत है। आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं E M R S P G T account की बात करने वाले हैं, जिसके जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया हुआ है कि हम लोग अकाउंटेंसी की क्लासों को कर रहे हैं और अच्छी तरीके से, ऐसा नहीं है कि थोड़ा थोड़ा सा पढ़ाएंगे, पूरा पढ़ाएंगे आप लोगों को, जितना भी पढ़ाएंगे। इतनी इतनी ज़्यादा डिटेल आप लोगों की, मतलब कि मैं जितनी डिटेल करा रहा हूँ उससे ज़्यादा डिटेल होती भी नहीं है, ठीक है। पूरी डिटेल की डिटेल क्लास आप लोगों को हो सकता है कि लेखांकन के बारे में पहले से ही मालूम हो, लेखांकन के प्रकार कितने होते हैं, विधियाँ कितनी होती हैं, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को बताऊँगा, ठीक है। आप लोग अगर जानते हैं तो ठीक है, नहीं जानते हैं तो और भी ठीक है, ठीक है। तो हम लोग आज की क्लास की अगर हम लोग बात करते हैं तो आज की क्लास में मैंने अगर आप लोगों को पिछली क्लासों की बात करते हैं तो पिछली क्लासों में मैंने आप लोगों को अकाउंटेंसी के बारे में क्या क्या बातें बताई हुई थी, उसके बारे में अगर लोग थोड़ा सा अगर देखते हैं तो मैंने आप लोगों को पिछली क्लास में मैंने आप लोगों को क्या क्या बताया था, तो मैंने आप लोगों को लेखांकन के बारे में बताया था, लेखांकन का अर्थ क्या होता है इसको मैंने आप लोगों को अच्छी तरीके से बताया था। फिर उसके बाद मैंने आप लोगों को लेखांकन की प्रकृति के बारे में बताया था। अगर आप लोगों ने नहीं देखी है क्लासें तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि पहले आप लोग क्लासों को, पिछली क्लासों को जरूर देखें। उसके बाद मैंने आप लोगों को लेखांकन के क्षेत्र के बारे में बताया था कि लेखांकन के क्षेत्र कौन कौन से होते हैं और यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर मैंने आप लोगों को लेखांकन के उद्देश्य बताए थे कि लेखांकन के क्या क्या उद्देश्य होते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। और उसके बाद मैंने आप लोगों को अगर बताया था तो उसके बाद मैंने बताया था कि लेखांकन के आधुनिक कार्य कौन कौन से होते हैं, रचनात्मक कार्य क्या होता है, अभिलेखन कार्य क्या होता है, परीक्षात्मक कार्य में हम लोग क्या क्या कार्य करते हैं। तो इस प्रकार से क्वेश्चन इनके अंदर भी पूछे गए हैं और बाहर भी पूछे जाते हैं। अगर हम लोग आज की क्लास की बात करते हैं तो आज की क्लास में हम लोग क्या क्या करने वाले हैं, तो लेखांकन के प्रकार की बात करने वाले हैं, उनकी विधियों की बात करने वाले हैं, उनके मेथड्स की बात करने वाले हैं, और हम लोग ACCOUNTING साइकिल को देखने वाले हैं, लेखांकन चक्र जिसे कहते हैं, उनको हम लोग देखने वाले हैं। तो बस आप लोगों से, अगर आप लोगों को क्लास मेरी अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप लोग लाइक ज़रूर किया करें और SP Education चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही आगे डेली क्लास से आगे लाता रहूँगा। अभी फिलहाल दो दिन को गैप हो गया है, लेकिन कोई नहीं, कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से मैं आप लोगों की क्लासें नहीं ले पाया था, लेकिन अब कोई दिक्कत नहीं है, मैं आप लोगों की क्लासें लूँगा। अगर हम लोग बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं और आगे लिखा हुआ है, सबसे पहली बात लिखी हुई है कि लेखांकन यहाँ पर लिखा हुआ है, सबसे पहला लिखा हुआ है कि लेखांकन के प्रकार या लेखांकन की शाखाएं एक ही बात है, टाइप ऑफ अकाउंटेंसी और उनके ब्रांचेस के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। तो सबसे पहला, अगर आप लोगों को SP Education चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप लोग लाइक जरूर कर लिया करें, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि लेखांकन विशिष्टता की दृष्टि से लेखांकन के निम्नलिखित प्रकार हैं। वो कौन कौन से प्रकार हैं, देखो इनके न्यूमेरिकल भी मैं आप लोगों को कराने वाला हूं, चाहे न्यूमेरिकल की बात करें, चाहे थ्योरी की बात करें, थ्योरी तो मैं आप लोगों को कराऊंगा ही, एमसीक्यू की बात करें, सभी की सभी ओल्ड पेपर की बात करें, सभी के सभी मैं आप लोगों को यहाँ पर कराने वाला हूँ। अकाउंटेंसी कॉमर्स से रिलेटेड अगर कोई भी बात है तो आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं।
अगर हम लोग बात करते हैं, सबसे पहला यहाँ पर लिखा हुआ है लेखांकन के प्रकार में सबसे पहला लिखा हुआ है सामान्य या वित्तीय लेखांकन, जिसे आप लोगों ने सुना होगा Financial accounting. और Financial accounting की मैंने आप लोगों को 22 से 23 क्लास है b.com में, b.com में सेमेस्टर, b.com में अगर हम लोग सेमेस्टर की बात करते हैं, b.com में सेकंड सेमेस्टर में आप लोगों की Financial accounting होती है और मैंने पूरी की पूरी आप लोगों को Financial accounting पढ़ा रखी है एमसीक्यू में। अगर आप लोग डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो मैं डिटेल में तो अभी आप लोगों को पढ़ा ही रहा हूँ, ठीक है, तो वो भी मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा। अगर हम लोग बात करते हैं वित्तीय लेखांकन के अंतर्गत की बात करते हैं, इसे जर्नल ACCOUNTING भी कहते हैं और Financial accounting भी कहते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं कि इसमें हम लोग इसके अंतर्गत की इसमें इसके अंतर्गत क्या क्या आता है, तो इसके अंतर्गत हम लोग बात करते हैं रोजनामचा की बात करते हैं जिसे जर्नल कहते हैं, तलपट की बात करते हैं जिसे हम लोग ट्रायल बैलेंस कहते हैं, व्यापारिक खाता ट्रेडिंग अकाउंट, लाभ हानि खाता प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट तथा आर्थिक चिट्ठा। आर्थिक चिट्ठा की बात करते हैं और आर्थिक चिट्ठा का निर्माण किया जाता है, इसे बैलेंस शीट कहते हैं। व्यापारी को इनके द्वारा लाभ या हानि, व्यापार की आर्थिक स्थिति के विषय में जानकारी मिलती है, तो इसीलिए इसे फाइनेंशियल पोजीशन कैसी है व्यापार की, ये देखने के लिए हम लोग क्या बनाते हैं, Financial accounting करते हैं। और Financial accounting में रोजनामचा हो गया, तलपट हो गया, व्यापार खाता हो गया, लाभ हानि हो गया, ये सभी बातें मैं आप लोगों को बनाऊंगा और कराऊंगा अभी साथ ही साथ में, ठीक है। लेकिन थ्योरी पर हम लोगों को ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन भी इसमें पूछे जा सकते हैं परीक्षा में। अगर हम लोग बात करते हैं दूसरी, अगर हम लोग टाइप की बात करते हैं और दूसरा टाइप जो है वो है लागत लेखांकन। लागत लेखांकन की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि लागत लेखांकन को हम लोग कहते हैं cost accounting. और cost accounting में लगभग आप लोगों की 19 से 20 क्लासें भी मैंने आप लोगों को कराई हुई हैं एमसीक्यू टाइप में, ठीक है, वो भी आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि वित्तीय लेखांकन की सहायक शाखा, अगर पूछा जाता है कि वित्तीय लेखांकन की, वित्तीय लेखांकन की सहायक शाखा कौन सी है, वित्तीय लेखांकन की, वित्तीय लेखांकन की, वित्तीय लेखांकन की सहायक शाखा, सहायक शाखा कौन सी है, तो याद रखिए कि कौन सी है, तो वो लागत लेखांकन है। कौन सी है, तो वो लागत लेखांकन है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि वित्तीय लेखांकन की सहायक शाखा जो है वो लागत लेखांकन है। इसके द्वारा, इसके द्वारा वस्तु की प्रति इकाई लागत, वस्तु की प्रति इकाई लागत को कहते हैं पर यूनिट। अगर मान लो कोई प्रोडक्ट है, एक पेन मान लो, एक पेन आप लोगों ने बनाया है, दस रुपये का बेचा है, तो इसकी कोई ना कोई लागत आई होगी, तो प्रत्येक वस्तु की प्रति इकाई लागत होती है, प्रति इकाई, प्रति इकाई लागत पर यूनिट कॉस्ट को हम लोग कहते हैं। यहाँ पर लागत लेखांकन में पर यूनिट कॉस्ट निकालते हैं, कुल लागत निकालते हैं, टोटल कॉस्ट निकालते हैं, प्रमापित लागत स्टैंडर्ड कॉस्ट निकालते हैं, वास्तविक लागत एक्चुअल कॉस्ट निकालते हैं, भविष्यकालीन लागत को हम लोग भविष्यकालीन उत्पादन फ्यूचर मतलब कि हम लोग बात करने वाले हैं, उसके बाद को आदि को निकाला जाता है। इन्हों, इन्हें लागतों के आधार पर अनावश्यक, यहाँ पर ये वर्ड गलत लिखा हुआ है, तो इसकी अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है अनावश्यक लागतों, अनावश्यक लागतों को, अनावश्यक लागतों को समाप्त कर, समाप्त, थोड़ा सा टाइपिंग एरर ज़्यादा है, ठीक है, कल कोशिश करेंगे कि अब साफ लिखाने की, ठीक है। देखो, इन्हें लागतों के आधार पर अनावश्यक लागतों को समाप्त कर लागत पर उचित नियंत्रण, उचित नियंत्रण जो है वो उचित नियंत्रण लाया जाता है, उचित नियंत्रण लाया जाता है। तो ये लागत लेखांकन की बात हो गई। देखो, लागत लेखांकन में सिर्फ इतना पूछा जाएगा कि वित्तीय लेखांकन की सहायक शाखा कौन सी है, और लागत लेखांकन में हम लोग प्रति इकाई लागत, कुल लागत, परिमापित लागत, वास्तविक लागत आदि का अध्ययन करते हैं, ठीक है, इतना पूछा जाएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे लिखा हुआ है इसमें, अगर हम लोग आगे की बात करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि प्रबंधकीय लागत, जिसे मैनेजमेंट ACCOUNTING कहते हैं, ये जरूर मैंने आप लोगों को कम क्लासें कराई हुई हैं, लेकिन मैं इसमें भी आप लोगों को पूरी क्लासें कराने की पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। प्रबंधकीय लेखांकन, मैनेजमेंट ACCOUNTING क्या होती है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि वित्तीय लेखांकन का, वित्तीय लेखांकन जिसे हम लोगों ने अभी Financial accounting कहा था, इसका पूरक जो है वो प्रबंधकीय लेखांकन है। पूछा जा सकता है क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो वित्तीय लेखांकन का पूरक जो है वो प्रबंधकीय लेखांकन है। प्रबंधकीय लेखांकन के द्वारा प्रबंधकों को नीति निर्धारण से संबंधित सूचनाएं दी जाती हैं। इसके अंतर्गत अनुपात विश्लेषण, रोकड़ प्रवाह विवरण जिसे कैश फ्लो स्टेटमेंट कहते हैं, कोष प्रवाह विवरण जिसे हम लोग फंड फ्लो स्टेटमेंट कहते हैं, समविच्छेद बिंदु जिसे ब्रेक इवन पॉइंट विश्लेषण एनालिसिस कहते हैं, बजटरी बजटरी कंट्रोल कहते हैं आदि आते हैं। वित्तीय लेखांकन का जो कार्य है वो समाप्त होने के बाद प्रबंधकीय लेखांकन का कार्य आरंभ होता है। यहाँ पर आप लोग स्टार मार लीजिए, क्योंकि ये बात पूछी गई है कि वित्तीय लेखांकन के कार्य के बाद कौन सा कार्य प्रारंभ होता है, तो प्रबंधकीय लेखांकन का कार्य आरंभ होता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग लागत की बात करते हैं, उसे सॉरी कर की बात करते हैं, कर लेखांकन। अब कर लेखांकन की बात करते हैं जिसे टैक्स ACCOUNTING कहते हैं, और टैक्स की मैंने आप लोगों को Income tax में आप लोगों की मैंने बहुत ज़्यादा क्लासें, मतलब कि 22 या 19 समथिंग 22 क्लासें या फिर 19 क्लासें आप लोगों की मैंने पहले ही ले रखी हैं, तो यहाँ पर आप लोग याद रखिएगा। तो Income tax की मैंने आप लोगों की क्लासें ले रखी हैं पहले ही। तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि व्यापारिक अधिनियमों के अनुसार, व्यापारिक अधिनियमों के अनुसार व्यापार पर आयकर, बिक्री कर, उत्पाद कर, धन कर, संपत्ति कर आदि लगते हैं। अब तो आप लोगों ने सुना होगा GST, ग्रॉस डोमेस्टिक, अगर हम लोग बात करते हैं तो इसे बोलते हैं हम लोग GST को बोलते हैं गुड्स सर्विस टैक्स की बात करते हैं हम लोग यहाँ पर। तो GST अब आप लोगों को आ गया है, तो बहुत से कर जो समाप्त करके हम लोगों ने GST बढ़ा है, और GST की भी मैंने आप लोगों की कहा है कि GST भी क्लास मैं आप लोगों की लेने वाला हूँ। इन करों के आधार पर, इन करों के आधारों पर रखे जाने वाले लेखांकन को हम लोग क्या कहते हैं, कर लेखांकन कहते हैं। उसके बाद लिखा हुआ है सरकारी लेखांकन। अब सरकारी लेखांकन की हम लोग बात करेंगे और सरकारी लेखांकन को कहते हैं गवर्नमेंट ACCOUNTING।
केंद्रीय सरकार, राज्य सरकार या फिर स्थानीय स्थानीय निकायों के द्वारा जाने वाले लेखांकन को, रखे जाने वाले लेखांकन को सरकारी लेखांकन कहते हैं। ये संस्थाएँ अपने खाते आय आय व्यय प्रणाली के आधार पर रखती हैं। आय व्यय प्रणाली मतलब इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट के आधार पर रखती हैं। संबंधित संख्यात्मक विवरण बनाए जाते हैं। निर्मित, अर्धनिर्मित तथा विक्रय योग्य उत्पादों के विवरण परिणाम में तैयार कर इस आधार पर अनुमानित और वास्तविक उपलब्धियों की तुलना की जाती है। इतना इसमें नहीं आता है, बस इतना यहाँ तक आता है आप लोगों का, यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है कि केंद्रीय सरकार, राज्य सरकार या स्थानीय निकाय के द्वारा जो लेखांकन किया जाता है उसे क्या कहते हैं? उसे कर लेखांकन कहते हैं, सरकारी लेखांकन कहते हैं या फिर सामाजिक लेखांकन। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। और नहीं तो हो सकता है पूछा जा सकता है, अगर नहीं पूछा गया तो हो सकता है पूछा जाए। उसके बाद हम लोग आगे बात करते हैं सामाजिक लेखांकन। सामाजिक लेखांकन की बात करते हैं जिसे हम लोग सोशल ACCOUNTING कहते हैं। सोशल ACCOUNTING जैसे संपूर्ण समाज के आर्थिक लेन देनों के क्रमबद्ध और नियमित लेखा को सामाजिक लेखांकन कहते हैं। इसके अंतर्गत राष्ट्रीय आय तथा उत्पादन लेखे, कोष प्रभाव खाते और साधन उत्पत्ति खाते आते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ सामाजिक लेखांकन का कार्य करता है। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को और एक और लास्ट में लिखा हुआ है कि मानव संसाधन लेखांकन। मानव संसाधन लेखांकन जिसे हम लोग कहते हैं human resource accounting. Human resource मैंने जो ACCOUNTING है वो आप लोगों का, जब मैं आप लोगों को बिजनेस स्टडी बिजनेस स्टडी पढ़ाऊंगा तब आप लोगों को ह्यूमन संसाधन प्रबंध भी आप लोगों को पढ़ाना है, ठीक है। तो पूंजी के अगर हम लोग इसमें बात करते हैं मानव संसाधन लेखांकन में, तो यहाँ पर जो बात करते हैं कि पूंजी के निर्माण, यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर गलत लिखा हुआ है, तो यहाँ पर लिखते हैं कि पूंजी पूंजी के निर्माण, पूंजी के निर्माण, पूंजी के निर्माण में, पूंजी के निर्माण में मानव का, मानव का, मानव का सबसे बड़ा योगदान है। यहाँ पर जो थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, अगर हम लोग बात करते हैं कि पूंजी के निर्माण में मानव का, मानव का सबसे, सबसे बड़ा योगदान, योगदान है। अगर हम लोग बात करते हैं योगदान है मानव संसाधन से संबंधित मूल्यों और लागतों से संबंधित लेखों को मानवीय संसाधन लेखांकन कहते हैं। चलो इसको भी थोड़ा सा लिख लेते हैं, कोई चीज़ आप लोगों की रहेगी नहीं, चाहे उसके लिए थोड़ा सा समय ही क्यों ना एक्स्ट्रा लग जाए। अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि मानव, मानव संसाधन से, मानव संसाधन मानव संसाधन से संबंधित आप लोगों की ये क्लासें डीएसएसबी अगर आप लोग एग्जाम देते हैं तो डीएसएसबी में भी आप लोगों की काम आएंगी। तो मानव संसाधन से संबंधित, मानव संसाधन से संबंधित मूल्यों, मानव संसाधन से संबंधित मूल्यों और लागतों और लागतों और लागतों से संबंधित, लागतों से संबंधित, लागतों से संबंधित लेखों को लेखों को लेखों को मानव संसाधन मानव संसाधन मानव संसाधन लेखांकन कहते हैं। मानव संसाधन लेखांकन कहते हैं। तो ये बात आप लोगों को याद रखनी है कि पूंजी का अगर निर्माण करना है तो मानव का सबसे बड़ा योगदान होगा और मानव संसाधन से संबंधित मूल्यों और लागतों से संबंधित लेखों को मानव संसाधन लेखांकन कहते हैं। अब उसके बाद अगर आप लोगों को चैनल मतलब वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ आप लोग SP Education चैनल को या वीडियो को लाइक जरूर कर दें और SP Education चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही आगे और भी क्लासें लाने वाला हूँ। अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है पुस्तपालन, अब लिखा हुआ है कि लेखांकन की विधियाँ। अगर हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि लेखांकन की विधियों की बात हम लोग करने वाले हैं। लेखांकन की विधियाँ कौन सी होती हैं? सिस्टम्स ऑफ ACCOUNTING. पुस्तपालन तथा लेखांकन की निम्नलिखित प्रमुख विधियां हैं। अगर पहली बात करते हैं तो एक हरा, यहाँ पर लिखा हुआ है एक हरा लेखा प्रणाली, single entry system. Single entry system को हम लोग कहते हैं कि अगर हम लोग बात करते हैं इस प्रणाली में, इस प्रणाली में कुछ व्यावसायिक लेन देनों का लेखा दो खातों में, कुछ का लेखा एक खाते में और कुछ का लेखा नहीं किया जाता है। उसमें, इसमें मुख्य रूप से, इसमें मुख्य रूप से क्या बनाते हैं? रोकड़ वही। रोकड़ वही को हम लोग क्या बोलते हैं? तो इसे में हम लोग कैश बुक कहते हैं। ठीक है, रोकड़ वही को कैश बुक कहते हैं। रेडी वही तथा महाजनों की वही बनाई जाती है, महाजनों की वही बनाई जाती है। यह विधि छोटे व्यापारियों के लिए उपयुक्त है। यह विधि, यह विधि छोटे व्यापारियों के लिए उपयुक्त है। ठीक है, इस विधि को यहाँ पर ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था, इस विधि को अपूर्ण बही खाता प्रणाली मतलब इनकम्प्लीट बुक कीपिंग सिस्टम भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ से पूछा गया है कि लेखांकन की कौन सी प्रणाली को अपूर्ण बही खाता प्रणाली कहते हैं, दोहरा लेखा प्रणाली, इकहरा लेखा प्रणाली या फिर नकद प्रणाली या फिर भारतीय, भारतीय प्रणाली। तो इसमें पूछा गया है यहाँ से क्वेश्चन और वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। अगर हम लोग बात करते हैं दूसरी विधि की या दूसरी जो है मेथड्स की बात करते हैं, और दूसरा मेथड है दोहरा लेखा प्रणाली। ये काफ़ी फेमस है और वर्तमान समय में भी ये फेमस है। इस प्रणाली में प्रत्येक व्यवसायिक लेन देन के दो रूप, एक को अगर हम लोग नाम कहते हैं तो इसे हम लोग कहते हैं डेबिट पक्ष, नाम पक्ष को कहते हैं डेबिट, तथा तथा यहाँ पर लिखा हुआ है तथा तथा जमा का लेखा किया जाता है, तथा जमा को कहते हैं क्रेडिट पक्ष। तो यहाँ पर डेबिट और क्रेडिट पक्ष दो पक्ष होते हैं, इसीलिए इसे दोहरा लेखा प्रणाली कहते हैं। प्रत्येक लेन देन का एक भाग एक भाग एक खाते के नाम पक्ष में और दूसरा भाग दूसरे खाते के जमा पक्ष में लिखा जाता है। यह विधि वैज्ञानिक और लेखा करने की सर्वोत्तम विधि मानी जाती है। सर्वोत्तम विधि अगर पूछा जाए इनमें से तो सबसे सर्वोत्तम विधि दोहरा लेखा प्रणाली है। बड़े व्यापारिक संस्थानों के लिए यह प्रणाली उपयुक्त है। इसे वाणिज्य प्रणाली मतलब कि वाणिज्य प्रणाली जिसे मर्चेंटल सिस्टम भी कहते हैं, इसको याद रखिएगा कि इसे हम लोग वाणिज्य प्रणाली भी कहते हैं, वाणिज्य प्रणाली भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे और आगे देखेंगे नगद प्रणाली। यहाँ पर लिखा हुआ है नगद प्रणाली। अगर आप नगद प्रणाली की हम लोग बात करते हैं तो इस प्रणाली में रोकड़ बही एवं रोकड़ बही एवं मुख्य पुस्तक मुख्य पुस्तक मुख्य पुस्तक होती है। इसमें नगद प्राप्तियों और नगद भुगतानों का लेखा होता है। वर्ष के अंत में प्राप्तियां और भुगतान खाता, आय व्यय खाता, गैर सॉरी आर्थिक चिट्ठा बनाया जाता है। ऐसे जो संस्थाएं होती हैं, अगर हम लोग उनकी बात करते हैं तो इन्हें हम लोग गैर व्यापारिक गैर व्यापारिक या गैर लाभकारी संस्थाएं कहते हैं। गैर व्यापारिक संस्थाएं। और गैर व्यापारिक संस्थाएं किस प्रकार के लेन देन करती हैं? नगद प्रणाली में करती हैं और वो प्राप्ति भुगतान खाता, आय व्यय खाता, आर्थिक चिट्ठा बनाती हैं। अब ऐसे गैर व्यापारिक संस्थाएं जैसे महाविद्यालय हो गए, अस्पताल हो गए, क्लब हो गए, पुस्तकालय हो गए, संघ आदि इसके लिए उपयुक्त हैं। आदि के लिए ये जो है प्रणाली उपयुक्त मानी जाती है। ये नगद में होती है, इस बात को याद रखिएगा। नगद प्रणाली कैश सिस्टम नगद में होती है। उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं भारतीय प्रणाली, जिसे बैंक इंडियन सिस्टम कहते हैं, और इसमें आप लोगों को इस प्रणाली में, ये वर्तमान में तो अभी कम है, लेकिन इस प्रणाली में कच्ची और पक्की रोकड़ बही तथा अन्य सहायक बहियाँ रखी जाती हैं। इन बहियों में महाजनी कैथी का प्रयोग किया जाता है। यहाँ से क्वेश्चन बार बार पूछा गया है, ठीक है, कैथी का प्रयोग किया जाता है। क्षेत्र विशेष के अनुसार ये हिंदी, गुजराती, मराठी, सिंधी, उड़िया आदि भाषाओं में इन वहियों का लिखा जाता है, वहियों को लिखा जाता है। इस विधि को देसी बही खाता प्रणाली या फिर महाजनी खाता प्रणाली कहते हैं। यहाँ से क्वेश्चन भी पूछे गए, ठीक है। छोटे व्यापारियों के लिए ये उपयुक्त मानी जाती है। या बा, ये बात भी याद रखिएगा कि बड़े व्यापारियों के लिए कौन सी प्रणाली उपयुक्त है, छोटे व्यापारियों के लिए कौन सी प्रणाली उपयुक्त मानी जाती है। और लास्ट है हम लोगों की व्यापारिक या उपार्जन प्रणाली।
अगर हम लोग बात करते हैं तो इस प्रणाली में वित्तीय अवधि की समस्त नगद प्राप्तियाँ और समस्त नगद भुगतानों का लेखा करने के साथ साथ प्राप्य तथा अदत्त व्ययों का लेखा भी किया जाता है। कुछ व्यापारिक संस्थाएँ अपने कुछ लेखे नगद प्रणाली के आधार पर तथा कुछ व्यापारिक या उपार्जन प्रणाली के आधार पर रखती हैं। तो मैंने आप लोगों को कितना बताया, अगर हम लोग बात करते हैं तो मैंने आप लोगों को सबसे पहले लेखांकन के प्रकार बताए। लेखांकन के प्रकार आप लोगों को मैंने अच्छी तरीके से बताए। वित्तीय लेखांकन, लागत लेखांकन, प्रबंधकीय लेखांकन, कर लेखांकन, सरकारी लेखांकन, सामाजिक लेखांकन, मानव संसाधन लेखांकन। इसके बताने के बाद मैंने आप लोगों को विधियाँ बताई। पाँच विधियों को मैंने अच्छी तरीके से बताया। एक हरा लेखा प्रणाली, दोहरा लेखा प्रणाली, भुगतान नगद प्रणाली, भारतीय बही खाता प्रणाली, व्यापारिक या उपार्जन प्रणाली। अब उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं और अब हम लोग बात करने वाले हैं लेखांकन के लाभ की बात करने वाले हैं, तो लेखांकन के लाभ कौन-कौन से होते हैं उनको हम लोग पॉइंट अदर पॉइंट समझेंगे और इनको यहीं से हम लोग समझ लेंगे कि सबसे पहले अगर हम लोग लेखांकन करेंगे, सोचो आर्थिक स्थिति की हमें जानकारी होगी, क्योंकि हम क्या बनाएँगे, हम आर्थिक चिट्ठा बनाएँगे और आर्थिक चिट्ठा को हम लोग क्या कहते हैं, आर्थिक चिट्ठा को हम लोग बैलेंस शीट कहते हैं। अशुद्धियों को अशुद्धियों को हम लोग शुद्ध करना भी इसमें हम लोग सीख सकते हैं, क्योंकि तलपट हम लोग बनाते हैं और तलपट में जो अशुद्धियाँ होती हैं, गणितीय अशुद्धियाँ होती हैं, उनको हम लोग पकड़ सकते हैं, क्योंकि तलपट का अगर मिलान नहीं मिलता है तो अशुद्धियों का लेखा यहाँ पर हो सकता है। उसके बाद हम लोग छल कपट पर नियंत्रण रख सकते हैं, कंट्रोल ऑन फ्रॉड्स, हम लोग फ्रॉड जो हैं उनको कंट्रोल कर सकते हैं। कर निर्धारण में सहायक, क्योंकि हम लोग अपनी नेट प्रॉफिट नेट प्रॉफिट ज्ञात कर सकते हैं और वो किससे ज्ञात कर सकते हैं, तो वो हम लोग लाभ हानि लाभ हानि खाता से लाभ हानि खाता से ज्ञात कर सकते हैं। और अगर हम लोग ग्रॉस प्रॉफिट की बात करते हैं, ग्रॉस प्रॉफिट की बात करते हैं तो वो हम लोग व्यापारिक खाता से व्यापारिक खाता से खाता से ज्ञात ज्ञात कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बातें आप लोगों को याद होंगी, जरूर होंगी। उसके बाद नेक्स्ट लिखा हुआ है कि व्यापार का उचित मूल्यांकन हम लोग कर सकते हैं, प्रॉपर वैल्यूएशन ऑफ बिजनेस की बात कर सकते हैं। और हम लोग लिखा हुआ है कि वैधानिक मान्यता, लीगल रिकॉग्नाइजेशन, मतलब कि ये जो रिकॉर्ड हैं जो हमने बनाए हुए हैं ये वैधानिक माने जाएँगे। अगर मान लो कोई विवाद होता है तो हम इनको प्रस्तुत कर सकते हैं। उसके बाद लिखा हुआ है कि ख्याति के निर्धारण में सहायक, अगर बिजनेस को प्रॉफिट होगा बार बार तो उसकी ख्याति बढ़ेगी। ठीक है, तो ख्याति के निर्धारण में भी ये सहायक होती है और ऋण ऋण लेने में भी सहायक होती है, क्योंकि कोई भी कंपनी जब ऋण देती है, कोई भी बैंक जब ऋण देती है तो वो कंपनी की क्या देखती है, तो वो कंपनी की बैलेंस शीट देखती है, उसका टर्नओवर देखती है। तो इस प्रकार से ये हेल्पफुल इन टेकिंग लोन में काम आएगी। तो मैंने आप लोगों को जो भी उद्देश्य बताए हुए हैं, जो भी लाभ बताए हुए हैं, ये सारे के सारे लाभ आप लोगों को मालूम है। ठीक है, उसके बाद अगर हम लोग लास्ट के आज की क्लास की हम लोग लास्ट पॉइंट की बात करते हैं और लिखा हुआ है लेखांकन चक्र। लेखांकन चक्र हम लोग क्या कहते हैं, ACCOUNTING साइकिल कहते हैं। लेखांकन चक्र एक वित्तीय वर्ष अर्थात 12 महीने का होता है।
यह चक्र लेन देनों के तत्काल बाद, लेन देनों के तत्काल बाद रोजनामचा प्रविष्टियों में के, अगर हम लोग बात करते हैं रोजनामचा प्रविष्टियों की, प्रविष्टियों से आरंभ होता है और खाता बही तथा तलपट तलपट के निर्माण के माध्यम माध्यम से अंतिम खाता के निर्माण पर जाकर समाप्त समाप्त होता है। तो यहाँ पर हम लोगों ने ये गलत लिखा हुआ है। यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर ये समाप्त लिखा हुआ है, समाप्त हो जाता है। इसकी पुनरावृत्ति प्रत्येक वर्ष होती रहती है। यही चक्र बार बार चलता रहता है। यह चक्र सभी प्रकार के व्यावसायिक संस्थानों तथा जन उपयोगी संस्थाओं के लिए लागू होता है। तो ये जैसे मान लो कि यहाँ पर अगर हम लोगों ने मान लो पहले लेन देन किए, लेन देन करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग इसके जर्नल बनाएंगे, जर्नल में से हम रोजनामचा बनाएंगे, फिर उसके बाद जर्नल को हम लोग जांचने के लिए खाता वही करेंगे, खाता वही बनाएंगे, खाता वही, खाता वही के बाद हम लोग क्या बनाएंगे, तलपट बनाएंगे, तलपट बनाएंगे, तलपट बनाने के बाद हम लोग उसमें व्यापार खाता बनाएंगे, उसी से उसी से बाद हम लोग लाभानी खाता बनाएंगे, फिर उसके बाद हम लोग आर्थिक चिट्ठा बनाएंगे। ये जो क्रम है ये बारह महीने में हम लोग बार बार करते हैं। बारह महीने में हर बारह महीने के बाद हम लोग फिर से करेंगे, आर्थिक चिट्ठा हम लोग फिर से बनाएंगे, फिर से, मतलब ये सारे के सारे क्रम जो है चक्र ये चलता रहता है लगातार, तो इसीलिए इसे लेखांकन चक्र कहते हैं। तो अगर आज की क्लास आप लोगों को अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप लोग लाइक ज़रूर करें और SP Education चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही और भी आगे क्लासें लेकर आने वाला हूं। बस आप लोगों का थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए जिससे मैं और आगे मूव कर सकूं, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए आगे फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई कॉस्ट नहीं, यहीं पर पढ़ाने वाले हैं, आराम से चलेंगी आप लोगों की क्लासें। और पूरी कॉमर्स को हम लोग पढ़ने वाले हैं, चाहे b.com करो, चाहे tgt की तैयारी करो, चाहे UP PGT की तैयारी करो, चाहे किसी भी, मतलब किसी भी स्टेट की तैयारी की बात करें हम लोग, चाहे किसी भी राज्य की, हम लोग सभी को करने वाले हैं, चाहे केंद्र की बात करें चाहे राज्य की बात करें, हम लोग सभी तैयारियों को करने वाले हैं। इंटर की भी मैं आप लोगों को इंटर की भी क्लासें बता मतलब प्रोवाइड करवाने की पूरी कोशिश करने वाला हूँ। बस आप लोगों का थोड़ा सा सपोर्ट चाहिए। तो आज की क्लास के लिए thank you, thank you for watching.